Welcome to Law Planet. आइए आज इस वीडियो में ADM Jabalpur vs Shivkant Shukla के केस को देखते हैं, जो Supreme Court ने 1976 यानी emergency के वक्त डिसाइड किया था। ये केस habeas corpus की रिट से डील करता है, तो इसे पॉपुलरली habeas corpus case के नाम से भी जाना जाता है। इस केस के फैक्ट्स को जानने से पहले हम एक बार habeas corpus की रिट को समझ लेते हैं। habeas corpus का मतलब होता है टू ब्रिंग द बॉडी। ये एक तरीके की रेमेडी होती है जिसका इस्तेमाल करके कोई व्यक्ति कोर्ट से रिक्वेस्ट कर सकता है कि उसे इलीगली डिटेन यानी कैद किया गया है। कोर्ट इसी habeas corpus की रिट को इशू करते हुए डिटेनिंग अथॉरिटी को डायरेक्ट करता है कि वो उस डिटेनी को कोर्ट के सामने प्रेजेंट करे, ताकि कोर्ट डिसाइड कर सके कि डिटेंशन इलीगल है या नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 32 के अंडर ये कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी दी हुई है, जिससे डिटेनी Supreme Court में रिट पिटीशन फाइल कर सकता है और आर्टिकल 226 के अंडर इस habeas corpus की रिट के लिए वो डिटेनी हाई कोर्ट को अप्रोच कर सकता है। आइए अब इस केस के फैक्ट्स को देख लेते हैं। ये कहानी तब से शुरू होती है जब लोकसभा में Indira गांधी को चुना गया था और इस चुनाव को इलाहाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था। कोर्ट ने उस समय पाया कि Indira गांधी ने गलत तरीकों से लोकसभा के इलेक्शन को जीता है और इस वजह से उस इलेक्शन को कोर्ट ने खारिज कर दिया। साथ ही साथ इसका असर ये भी हुआ कि Indira गांधी उसके बाद छः साल तक कोई और इलेक्शन नहीं लड़ सकती थी और ना ही अपने ऑफिस को वो होल्ड कर सकती थी। Indira गांधी ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के डिसीजन को Supreme Court में चैलेंज भी किया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसी वजह से इन जजमेंट्स के असर को ख़त्म करने के लिए Indira गांधी ने कॉन्स्टिट्यूशन को इन्वोक करवाया और 26 जून 1975 को President द्वारा emergency डिक्लेयर करवा दी, क्योंकि उस समय President Indira गांधी के इशारों पर काम करता था। अगले ही दिन आर्टिकल 359 क्लॉज 1 को इन्वोक कर दिया गया, जिसमें ये मेंशन्ड है कि emergency डिक्लेयर होने पर President एक ऑर्डर के थ्रू लोगों को Supreme Court के पास अप्रोच करने से रोक सकता है, भले ही फिर लोगों के आर्टिकल 14 यानी राइट टू इक्वालिटी या आर्टिकल 21 यानी right to life and personal liberty या आर्टिकल 22 यानी प्रोटेक्शन अगेंस्ट डिटेंशन ही क्यों ना वायलेट हो रहे हों। इसका मतलब लोग अब कोर्ट्स में जाकर अपने फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स नहीं करवा सकते थे। जैसे ही ये सब हुआ, उसी समय जो लोग Indira गांधी के पॉलिटिकल ओपोनेंट या क्रिटिक्स थे, उन सबको कस्टडी में लेना चालू कर दिया गया और उन्हें डिटेन कर लिया गया। इन सभी लोगों जैसे ए बी वाजपेयी, जयप्रकाश नारायण, मोरारजी देसाई और shivkant shukla को जिस लॉ के अंडर डिटेन किया गया था वो लॉ था MISA यानी maintenance of internal security act, जिसमें बिना ट्रायल के अक्यूज्ड को कस्टडी में लेने का प्रोविजन दिया हुआ था।
कई लोग जिनको डिटेन किया गया था, उन्होंने हाई कोर्ट्स में अपने डिटेंशन को चैलेंज किया। काफ़ी सारे हाई कोर्ट्स ने इन डिटेंशंस को गलत भी माना और डिटेनीज को रिहा भी करना चालू कर दिया। government फिर इन हाई कोर्ट्स के ऑर्डर को रोकने के लिए Supreme Court में इसी additional district magistrate versus Shivkant Shukla के केस में पहुँची। आइए अब देखते हैं इस केस में लीगल इश्यूज क्या थे। पहला और मेजर इशू ये था कि emergency के वक्त आर्टिकल 359 क्लॉज 1 का यूज़ करके President जब फंडामेंटल राइट्स को छीन लेता है तो उस समय भी क्या हाई कोर्ट में आर्टिकल 226 के अंडर personal liberty को एनफोर्स करवाने के लिए रिट पिटीशन फ़ाइल की जा सकती है? दूसरा इशू ये था कि क्या कोर्ट ऐसे आर्बिट्रेरी प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स को जुडिशियली रिव्यू कर सकता है या नहीं? तीसरा लीगल इशू ये था कि President इन ऑर्डर्स को पास कर कर अपने एग्जीक्यूटिव फंक्शंस को एक लेजिस्लेचर की तरह मनमाने तरीके से यूज़ कर सकता है या नहीं। आइए अब देखते हैं Supreme Court ने इन इश्यूज पर क्या जजमेंट दी। इस केस में पाँच जजेस की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठी थी, जिसमें chief justice A N Ray ji थे और साथ ही justice Hansraj Khanna ji, justice Mohammad Hamidullah Baig ji, justice Y V Chandrachud ji और जस्टिस पी एन भगवती जी भी थे। इस जजमेंट में फोर इस टू वन की मेजोरिटी थी और इसमें केवल जस्टिस हंसराज खन्ना जी का डिसेंटिंग ओपिनियन था। फोर जजेस जिन्होंने मेजोरिटी से जजमेंट पास करी थी, उन्होंने government के फेवर में इसे रखा और कहा कि आर्टिकल 359 क्लॉज 1 का यूज़ करके President ने जो ऑर्डर्स पास किए हैं, जिनसे कोई भी फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स करवाने के लिए कोर्ट्स में अप्रोच नहीं कर सकता है, वो ऑर्डर्स बिल्कुल सही हैं। Supreme Court ने कहा कि लोगों के पास emergency में कोई लोकस स्टैंडाई नहीं बचता जिससे वो आर्टिकल 226 का यूज़ करके हाई कोर्ट में habeas corpus की रिट पिटीशन फ़ाइल करे। कोर्ट ने कहा कि लोग इन डिटेंशंस को चैलेंज नहीं कर सकते क्योंकि सभी ऑर्डर्स लीगली बाइंडिंग हैं और Supreme Court ने maintenance of internal security act के सेक्शन 16A क्लॉज 9 को भी सही माना, जिसको यूज़ करके लोगों को डिटेन किया गया था। पाँच जजेस में से केवल जस्टिस हंसराज खन्ना जी ने डिटेंशन को इलीगल माना और कहा कि आर्टिकल 359 क्लॉज 1 लोगों के स्टैट्यूटरी राइट्स नहीं छीनता है और वो उन्हें एनफोर्स करवाने के लिए कोर्ट्स के पास अप्रोच कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि खाली आर्टिकल 21 ही एकमात्र लाइफ और personal liberty को नहीं बचाता, बल्कि नेचुरल और स्टैट्यूटरी राइट्स भी लोगों की लाइफ और personal liberty को प्रोटेक्ट करते हैं। उन्होंने कहा कि emergency के वक्त भी government लोगों के लाइफ और personal liberty के राइट को नहीं छीन सकती, क्योंकि वो जीवन के लिए बिल्कुल ही फंडामेंटल और ज़रूरी हैं।
जस्टिस हंसराज खन्ना जी का ओपिनियन साफ साफ गवर्नमेंट के अगेंस्ट था। यही कारण था कि वो Supreme Court के अगले चीफ जस्टिस नहीं बन पाए, जो सीनियरिटी के हिसाब से अगले सीजेआई बनने वाले थे, और उनके जूनियर जस्टिस मोहम्मद हमीदुल्ला बेग जी को उनकी जगह चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया गया था। बाद में जस्टिस पी एन भगवती जी ने भी माना कि उनका decision ADM Jabalpur versus Shivkant Shukla के केस में गलत था। अभी हाल ही में 2021 में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जी, जो why we Chandrachud जी के बेटे हैं, उन्होंने भी माना कि उनके फादर का डिसीजन इस केस में गलत था और उन्हें राइट टू लाइफ और personal liberty को प्रोटेक्ट करना चाहिए था। आज भी ADM Jabalpur versus Shivkant Shukla यानी habeas corpus case को क्रिटिसाइज़ किया जाता है और हिस्ट्री में इसे एक काले धब्बे की तरह देखा जाता है, जिसने लोगों के राइट टू लाइफ और personal liberty को प्रोटेक्ट नहीं किया और गवर्नमेंट के फेवर में डिसीजन दिया। फाइनली 2017 में Supreme Court ने पुट्टास्वामी के केस में इस केस को ओवररूल कर दिया था। आशा करता हूँ आपको habeas corpus case अच्छी तरह समझ आया होगा। ऐसे ही और केस एनालिसिस देखने के लिए Law Planet को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट केस एनालिसिस में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।